Hello students, welcome to study 24 Udaipur. आज का हमारा टॉपिक मांग की तिरछी लोच, या जिसे हम मांग की आड़ी लोच भी कह सकते हैं, आड़ी लोच या मांग की तिरछी लोच के बारे में पढ़ेंगे, cross Elasticity of demand. अब देखिए, सबसे पहले अगर हम देखते हैं मांग की लोच क्या होती है। मांग की लोच का मतलब क्या हो गया कि किसी वस्तु की मांग में जो परिवर्तन होता है उसको हम मापते हैं। अब मांग में जो परिवर्तन है वो किन कारकों से होता है? बहुत सारे कारक होते हैं जो किसी वस्तु की मांग को प्रभावित करते हैं। उनमें से मुख्य कारक अगर हम देखते हैं तो कौन होता है? फर्स्ट हमारा है वस्तु की कीमत, वस्तु की कीमत। दूसरा है उपभोक्ता की आय, तीसरा है संबंधित वस्तुओं की कीमत। ठीक है, संबंधित वस्तुएं कौन सी होती हैं? स्थानापन्न और पूरक। इन वस्तुओं की कीमतें भी क्या करते हैं? किसी वस्तु की मांग को प्रभावित करती हैं। इसके अलावा रुचि, फैशन, भविष्य में कीमत परिवर्तन की संभावना, जनसंख्या आकार, बहुत सारे कारक होते हैं जो किसी वस्तु की मांग को प्रभावित करते हैं। अब मांग में परिवर्तन कब होता है? जब वस्तु की कीमत में परिवर्तन हो जाए, या फिर उपभोक्ता की आय में परिवर्तन हो जाए, या फिर संबंधित वस्तु की कीमतों में परिवर्तन हो जाए, तो इनमें परिवर्तन होने से वस्तु की मांग में परिवर्तन होता है। तो इन तत्वों में परिवर्तन होने से वस्तु की मांग में जो परिवर्तन होता है उसे हम क्या कहते हैं? मांग की लोच कहते हैं। और मांग की लोच जो है वो तीन प्रकार की होती है। तो इस आधार पर मांग की लोच तीन प्रकार की होती हैं। मांग की कीमत लोच, दूसरी मांग की आय लोच, और तीसरी हमारी है मांग की तिरछी लोच, या जिसे हम आड़ी लोच भी कह सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम मांग की तिरछी लोच के बारे में पढ़ेंगे। अब देखिए, मांग की तिरछी लोच जो है वो उसको हम कैसे परिभाषित कर सकते हैं कि सामान्यतः अगर हम देखते हैं अर्थव्यवस्था में कुछ वस्तुएं क्या होती हैं, संबंधित होती हैं, एक दूसरे की जो मांग होती हैं वो आपस में एक दूसरे को प्रभावित करती है। मतलब एक की कीमत अगर परिवर्तन हो जाए तो उसकी दूसरी वस्तु की मांग पर प्रभाव पड़ता है। तो जब किसी एक वस्तु की कीमत में परिवर्तन होने से दूसरी वस्तु की मांग में जो परिवर्तन होता है उसका माप किसके द्वारा किया जाता है? मांग की तिरछी लोच के द्वारा। ठीक है, मांग की तिरछी लोच क्या मापती है कि किसी एक वस्तु की कीमत में परिवर्तन होने से दूसरी वस्तु की मांग में कितना परिवर्तन हुआ है, उस परिवर्तन का माप किसके आधार पर किया जाता है? मांग की तिरछी लोच के आधार पर। और इसको हम ऐसे ले सकते हैं, मांग की तिरछी लोच, cross elasticity of demand equal to, माना कि दो वस्तुएं हैं एक्स और वाई, तो किसी एक वस्तु की कीमत, माना कि वाई वस्तु की कीमत में प्रतिशत परिवर्तन होने से वस्तु X की मांग में कितना प्रतिशत परिवर्तन हुआ। तो इसका फॉर्मूला क्या बन गया हमारा, वस्तु X की मांग में प्रतिशत परिवर्तन अपॉन वस्तु Y की कीमत में प्रतिशत परिवर्तन। आगे समझे मांग की तिरछी लोच क्या होती है, किसी एक वस्तु की कीमत में परिवर्तन होने से दूसरी संबंधित वस्तु की मांग में जो भी परिवर्तन होता है उस परिवर्तन को हम मांग की तिरछी लोच या आड़ी लोच के द्वारा मापते हैं। इसी कंडीशन में हमारा फॉर्मूला क्या बन जाएगा, delta Q X upon delta P Y into P Y upon Q X. मतलब वस्तु Q X, delta Q X का मतलब क्या हो गया, वस्तु एक्स है उसकी मांग में कितना परिवर्तन हुआ, डेल्टा पी वाई का मतलब वाई वस्तु की कीमत में कितना परिवर्तन हुआ, इंटू पी वाई का मतलब वाई वस्तु की पहले वाली कीमत, और क्यू एक्स का मतलब वाई वस्तु की सॉरी एक्स वस्तु की पहले वाली मात्रा। ठीक है, इस आधार पर हम मांग की लोच को, तिरछी लोच को माप सकते हैं। और चाप लोच के आधार पर मापनी है तो हमारा फॉर्मूला क्या है, delta Q X upon delta P Y into P Y plus P Y one upon Q X plus Q X one. मतलब पी वाई का मतलब क्या है, पहले वाली कीमत, और पी वाई वन का मतलब बाद वाली कीमत, परिवर्तन के बाद वाली कीमत। क्यू एक्स का मतलब एक्स वस्तु की पहले वाली मात्रा और क्यू एक्स वन का मतलब एक्स वस्तु की परिवर्तन के बाद वाली मात्रा। जैसा अगर हम कहें कि किसी वस्तु एक्स की जो कीमत है, ठीक है, वो कितनी थी, दस रुपये, और उस समय वस्तु वाई जो है उसकी मांग कितनी थी, सौ इकाइयाँ। अब इस वस्तु की जो कीमत है वो क्या हो गई है, दस से बारह हो गई है। ठीक है, एक्स वस्तु की कीमत क्या हो गई है, दस से बारह हो गई है। तो वाई वस्तु की जो मांग है वो बढ़ भी सकती हैं, कम भी हो सकती हैं, माना कि हो गई हैं अस्सी। तो ऐसी स्थिति में हमको मांग की तिरछी लोच ज्ञात करनी है। तो मांग की तिरछी लोच का हमारा फॉर्मूला क्या है, डेल्टा क्यू। ठीक है, यहाँ पर हमने वाई वस्तु की मात्रा ली है तो वाई वस्तु की मात्रा में परिवर्तन कितना हुआ, बीस का, अपॉन वस्तु जो एक्स है उसकी कीमत में कितना परिवर्तन हुआ, दो का, तो बीस बटा दो इंटू पी एक्स, पहले वाली कीमत कितनी है, दस रुपये, और पहले वाली मांग मात्रा कितनी है, सौ इकाइयाँ। अब इसको हम सोल्व कर लेते हैं, तो 20 इंटू दस क्या कितना आ रहा है, 200, और 2 इंटू सौ किया तो भी दो सौ आया, दो सौ अपन दो सौ करेंगे कितना आएगा, वन। इसका मतलब मांग की जो लोच है, मांग की तिरछी लोच कितनी है, इकाई के बराबर। जिस अनुपात में एक्स वस्तु की कीमत में परिवर्तन हुआ है उसी अनुपात में वस्तु वाई की मांग में परिवर्तन हुआ है। ठीक है, क्लियर हो गया। अब देखिए मांग की लोच का जो अध्ययन हम दो वस्तुओं के संदर्भ में कर सकते हैं, आड़ी लोच का अध्ययन। पहला हमारा है पूरक वस्तुएं, ठीक है, ये भी संबंधित वस्तुएं हैं, और दूसरी हमारी होती हैं स्थानापन्न वस्तुएं। तो सबसे पहले हम देखते हैं पूरक वस्तुएं, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स जो होती हैं वो होती क्या है, किसे कहते हैं। तो ऐसी वस्तुएं जो साथ-साथ प्रयोग की जाती हैं, एक के बिना दूसरे का प्रयोग नहीं किया जाता है, दोनों का प्रयोग साथ-साथ किया जाता है। ठीक है, जैसे अगर हम कहें कार एवं पेट्रोल, तो कार चलाने के लिए पेट्रोल का प्रयोग करने पड़ता है, तो इन दोनों का प्रयोग क्या होता है, साथ साथ होता है। या पेन और स्याही हो गई हैं। तो ऐसी वस्तुएं जिनका उपभोक्ता साथ साथ प्रयोग करता है, एक के बिना दूसरे का प्रयोग नहीं करता है, उन्हें हम क्या कहते हैं, पूरक वस्तुएं कहते हैं। ठीक है, और पूरक वस्तुओं में जो तिरछी लोच है वो कैसी होती हैं, ऋणात्मक होती हैं। ठीक है, ऋणात्मक का मतलब क्या हो गया कि एक की कीमत अगर बढ़ती है तो दूसरे की जो मांग है वो भी क्या हो जाती है, कम। एक की कीमत बढ़ने से दूसरी वस्तु की मांग कम हो जाती है, इसलिए मांग की लोच पूरक वस्तुओं के संदर्भ में कैसी होती हैं, ऋणात्मक होती हैं। ठीक है, दूसरा हमारा है स्थानापन्न वस्तुएं। अब स्थानापन्न वस्तुएं क्या होती हैं, ऐसी वस्तुएं जिनका प्रयोग एक दूसरे के स्थान पर कर सकते हैं, जैसे चाय के स्थान पर कॉफ़ी का प्रयोग। तो चाय और कॉफ़ी क्या हो गई हैं, स्थानापन्न वस्तुएं हो गई है। तो स्थानापन्न क्या होते हैं, एक की जगह हम दूसरी वस्तु का प्रयोग कर सकते हैं। और सामान्यतः जो उपभोक्ता हैं उनमें क्या प्रवृत्ति पाई जाती है कि वो महंगी वस्तु के स्थान पर सस्ती वस्तु का प्रतिस्थापन करते हैं। तो ऐसी स्थिति में अगर हम देखते हैं तो जो स्थानापन्न वस्तुएं हैं उनके संदर्भ में मांग की लोच जो होती है वो कैसी होती हैं, धनात्मक होती हैं। ठीक है, धनात्मक का मतलब क्या हो गया कि अगर एक वस्तु की कीमत बढ़ती है तो उसकी जो स्थानापन्न वस्तु हैं उसकी मांग बढ़ जाएगी। अगर मैं कहूँ वाई वस्तु की कीमत बढ़ती है तो एक्स वस्तु की मांग क्या होगी, बढ़ जाएगी। चाय की कीमत बढ़ने से कॉफ़ी की मांग बढ़ जाएगी। तो स्थानापन्न वस्तुओं के संदर्भ में आड़ी लोच कैसी होती हैं, धनात्मक होती हैं, इसलिए हमारा मांग वक्र ऊपर की ओर बढ़ता हुआ बनता है। क्लियर। तीसरा, स्वतंत्र वस्तुओं के संदर्भ में अगर हम देखते हैं कि स्वतंत्र वस्तुएं क्या होती हैं, ऐसी वस्तुएं जो एक दूसरे से प्रभाव, जिनकी मांग एक दूसरे से प्रभावित नहीं होती हैं, एक की कीमत में परिवर्तन से दूसरे पर उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, तो ऐसी वस्तुएं कौन सी होती हैं, स्वतंत्र वस्तुएं होती हैं। ठीक है, एक की कीमत अगर बदल गई है तो उस कीमत में परिवर्तन का किसी अन्य वस्तु की मांग पर प्रभाव नहीं पड़ता है। सामान्यतः जो दूसरी वस्तु होती है उनकी मांग एक तरह से क्या होती है, स्थिर रहती हैं। तो ऐसी वस्तुएं कौन सी होती हैं, स्वतंत्र वस्तु होती हैं। और स्वतंत्र वस्तुओं के संदर्भ में मांग की आड़ी लोच कैसी होती हैं, शून्य होती हैं। क्यों? क्योंकि कीमत में परिवर्तन का उस वस्तु की मांग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है, उसकी मांग क्या होती है, स्थिर। जैसे इस रेखा चित्र में अगर हम देखते हैं ओ पी कीमत पर मांग कितनी है, ओ क्यू। अब कीमत बढ़कर पी वन भी हो जाए तब भी मांग उतनी है, और कीमत घट के पी टू हो जाए तब भी मांग उतनी है। कीमत में परिवर्तन से मांग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो ये वस्तुएं कहलाती है हमारी स्वतंत्र वस्तुएं, इंडिपेंडेंट गुड्स होती हैं।
अब हम देखते हैं कि जो ये विभिन्न लोचें हैं, मांग की कीमत लोच हैं, मांग की आय लोच हैं। कीमत लोच को हम क्या लिखते हैं, इलास्टिसिटी ऑफ प्राइस EP। आय लोच को हम क्या लेते हैं, इलास्टिसिटी, इनकम इलास्टिसिटी EI लिखते हैं। और जो संबंधित वस्तु होती है क्रॉस, ठीक है, तिरछी लोच को हम क्या लिखते हैं, EC। तो इन तीनों लोचों में आपस में क्या संबंध है, ठीक है, मांग की विभिन्न लोचें ये आय लोच, तिरछी लोच और कीमत लोच, तो इनमें क्या संबंध होता है, तो इनके संबंध को हम इस फॉर्मूले से लिख सकते हैं कि मांग की कीमत लोच बराबर K X into E I plus one minus K X E C. तो ई पी का मतलब क्या हो गया, मांग की कीमत लोच हो गया है। ई आई का मतलब क्या है, मांग की आय लोच, और ई सी का मतलब क्या है, मांग की तिरछी लोच या आड़ी लोच। अब इसमें इस के एक्स का मतलब क्या है, आय का वह भाग जो एक्स वस्तु पर खर्च किया जाता है उसे हम क्या लिखते हैं, के एक्स। और अन्य वस्तुओं पर जो खर्च किया जाता है वो क्या होगा, वन माइनस के एक्स, ठीक है। तो वन माइनस के एक्स क्या है, आय का वह भाग जो अन्य वस्तुओं पर खर्च किया जाता है एक्स वस्तु के अलावा, और एक्स वस्तु पर जो भाग व्यय किया जा रहा है उसे हम क्या लिखते हैं, के एक्स। तो इसके आधार पर हम क्या कर सकते हैं, विभिन्न लोच, अगर हमारे पास में कोई दो दे रखी है, माना कि हमको आय लोच दे रखी है और तिरछी लोच दे रखी है, तो हम कीमत लोच का अनुमान लगा सकते हैं।